प्रीविद्यार्थी, आज के इस क्लास में हम लोग पेंसीलियम के आर्थिक महत्व और उसमें प्राप्त होने वाली सनरचनाओं के बारे में विचार किया जाएगा पेंसीलियम को एक कॉमन नेम ब्लू या ग्रीन मोल्ड के नाम से भी जाना जाता है यह ब्लू या ग्रीन कलर इसमें बनने वाले इसके माईसीलियम पे जो कॉनीडिया होता है उसके कलर के कारण होता है यह एक सैप्रोफिटिक फंजाई है ताथ पर यह है कि इट फीड्स ओन डेड्ड मैटेरियल जो डाइंग डिकंपोजिंग और्गेनिक मैटर है वहाँ पर यह ग्रो करता है देयार इकनॉमिकली प्रोड्यूसे चीज और्गेनिक एसीड एन एंटिबायोटी एंटिबायोटीक पेंसिलीन का आप लोगोंने नाम सुना होगा यह पेंसिलीन एलेगेंडर फ्लेमिंग के द्वारा डिसकवर किया गया था जिस प्लांट से या जिस फंजाई से वह है पेंसिलीन नोटेटम आगे चलके उसका नाम पड़ा पेंसिलीन क्राइसोजेनम पेंसिलीन रोगफोर टाई के द्वारा चीज का निर्मान होता है उसे ब्लू चीज के नाम से जाना जाता है उस चीज को ब्लू चीज के नाम से जाना जाता है और पेंसिलीन का जो इस पेंसिलीन रोगफोर टाई ये डिकंपोजर के रूप में त्यूकि ये ग्रीन होते नहीं है फंजाई है तो ये decomposition करके ही अपना nutrition और energy पाते हैं तो इस वज़ा से या एक scavenger है अर्थात सफाई कर्मी है जो भी organic matter कहीं है तो उस पे ये organism जो decomposer है वो लगते हैं और इस प्रकार से वा ecosystem में material की cycling कर देते हैं जो material organic matter में बंधा पड़ा है उसकी cycling हो जाती है वो छोटे-छोटे खंडों में भाजित होके molecules में फिर स्वाइल में वो nutrition वापस तरा जाता है या स्वाइल में, air में और decaying food में भी प्राप्त होगा अब air का मतलब यहाँ यह है कि उसके sports air में पाए जाएंगे यह sexual reproduction के लिए एसको spore का, जो एक endogenous spore है एसको my seeds की विशिष्टा है, वो produce करते हैं अच्छा, इन्हें painter's brush भी कहा जाता है इसका कारण यह है कि जो इनका कुनीडिया लगता है वा chain में लगता है और यह कुनीडियो खोर पर विक्सित होता है कुनीडियो खोर अनेक बार branching उसमें हुई रहती है और उन branching से एक समूह का निर्मान होता है और वा समूह देखने में painter's brush के समान देखता है इसलिए painter's brush के नाम से भी जाना जाता है तो एसेक्स्वाली production इनमें कुनीडिया के द्वारा होता है common species में मैं बताया है pencilium notatum और crysogenum है और rock fortai का नाम दिया blue cheese के लिए तो ये कुछ इसके महत्वकून species है अब आई ये ज़रा सा इसके systematic position पर ध्यान दिया जाए तो यह ukariota है और my quota या फंजाई में बिलॉंग करता है phylum इसका esco my quota class eurosio my seeds order eurosils family trico trichomycetis trichomycetese और genesis का है pencilium तो ये कुछ उसकी general जानकारी संचिप में अब आईए हम लोग इसको आगे देखते हैं इसमें तीन चित्र है हमारे पास एक जो नीचे में है या दिखाई दे रहा है आपको ये इसका vegetative structure है और दाहिने तरफ उपर में जो चित्र है वह इसका penters brush जो मैं आभी बताया था वह ए sexual reproduction का structure है conidio 4 और उसके associated और भी धेर सारे अलग-अलग level पर structure रहमी और मेटुले और फिलाइट्स और उसके बाद chain of conidia तो ये structures उसमें है और यह जो नीचे वाला structure है दाहिने तरफ यह structure उसके life cycle को भी represent करता है और चुकि यह cyclic form में है तो यह life cycle को भी represent करता है और यह sexual stage इसके upper part में है और lower part में इसमें sexual stage को दिखाया गया है यह हम लोग पुना देखेंगे आगे चलके तो चलिए अब हम लोग इसकी संरचना पे विचार करते हैं तो संरचना में pencyllium में mycelium होता है जो की septate होगा और या multicellular होता है septate होने से या multicellular होता है और इतना ही नहीं या multinucleate भी होता है इच सेल में अनेक nuclei होंगे mycelium is highly branched septate multi-nucleate cell vial is made of glucose, polysaccharide and kaitin तो cell vial kaitin का बना रहेगा central pore present in the septa और conidio 4s are at branch end with conidio 4 reproduces asexually and exogenously conidia is produced इस पर conidia कैसे बनेंगे तो यह exogenously बाहर में बनेंगे conidia एक chain में बनते हैं और यह chain जो है वह basic petal succession कहा जाता है अब यह बड़ी महतुपून चीज है basic petal succession का तादपर होता है कि जो older conidia है वो तो top पर पाये जाएंगे और जो younger है वो नीचे क्रम से और younger और younger नीचे की और पाये जाएंगे इससे लाफ उसको यह होता है कि older one जब mature हो जाएंगे तो वो detach हो गये और तो भी नीचे वाले अपना बनते रहेंगे तो conidia इसमें basic petal succession में होते हैं और उसका मतलब है कि youngest at the base conidia are on a specialized cell phyllides present on conidio 4 तो phyllides क्या है यह इसका एक alternative name isterigmata भी कहा जा सकता है और यह ध्यान रहे कि phyllide को flask sept कहते हैं या flask sept या एकदम ठीक बोतल की तरह रहेगा बोतल में उपर में narrow neck होता है तो इस परकार phyllides भी उपर में आके narrow हो जाएंगे और तब फिर वहाँ पर conidia का निर्मान होगा actually conidia का निर्मान phyllide से ही होता है उस पर पहले bulge निकलता है और उस bulge में nucleus चला जाता है divide होके और फिर वह conidia का निर्मान करता है और फिर यह प्रक्रिया बार बार होते रती है और इस परकार से chain का निर्मान हो जाता है और आरंभ में जो base के आधार पे है वह conidia जो बनेगा वह छोटा होता है देखिए यहां चित्र में असपस्ट है अब देखिए इसकी conidio 4 यह नीचे से जब चल रहा है vertical यह ग्रो किया इसका mycelium देखिए कैसा रहेगा तो यह surface पर profusely branched रहेगा profusely branch, cylinder, cylindrical, tubular structure जो की septate होगा जिसमें अनेक nuclei होगे तो यह mycelium किस परकार से रहेगा तो यह surface पर पाये जाएगा और downward वहाँ से नीचे की ओर जहां ताहां मने कहीं कहीं हाइफा निकलेंगे और वो substratum के अंदर जाएंगे और वहाँ से जाके nourishment को वो लेते है और इस branched हाइफा से उपर की ओर vertically यह surface पर फैला है horizontally और इससे उपर में vertical में यह conidio 4 नाम का structure निकलता है और यह बटा रहता है कई बार यह इसकी branching भी होती है conidio 4 की तो यह इस type और इस type के बाद देखिए एक मजबूत बटवारा हुआ जब दो में तब उसको उसका नाम पड़ गया रैमी और रैमी जब उपर गया देखिए फिर दो में भी भाजित हो गया तब इसको कहने लगे रैमी और रैमी जब उपर गया तो फिर और भी भी भाजित हुआ और एक base या support प्रोवाइड कर रहा है फिलाइड को और इसको मेटूला के नाम से जानते हैं और मेटूला के उपर जब आप जा रहे हैं तब आपको देखने में मिल रहा है फियालाइड्स या इसको इस्टेरिग माटा भी कहते हैं और देख लिए या बोतल के समान सनरचना है यहाँ पर देखिए ये structure बोतल के समान ये corner पर ये जो है या बोतल के समान सनरचना यहाँ पर भी या top का सिर्स का ये एक layer जो ये पाया जा रहा है ये philides है और इस philides या इस्टेरिग माटा या बोतल के समान है और इसी के उपर देखिए ये chain में कोनीडिया ये लगा हुआ है ये chain में उपर में कोनीडिया जा रहा है तो इस प्रकार से यह कोनीडिया के द्वारा एसेक्स्वल रिप्रोडक्शन करता है और गौर कर ये तो कोनीडिया के अंदर नूकलियाई एक से अधिक भी रहेंगे और यह कोनीडिया जर्मिनेट करेगा तो फिर अपना न्यू थेलाई का न्यू माइसिलियाम का निर्मार कर देगा और यदि इसमें नूकलियाई एक से अधिक है तो यह मल्टी नूकलियाट बनाएगा और एक भी होने की स्थिती में भी यह माइसिलियाम में जब कनवर्ट होगा हाइफा बनेगा तो वह हाइफा अवस्थे ही multi-nucleate होगा तो ये बात ध्यानरखना है ये इसका asexual reproduction है अच्छा अब देखे जब reproduction की बात की जा रही है तो pencyllium में reproduction vegetative भी होता है asexual भी होता है और sexual भी होता है vegetative reproduction इसमें फ्राइग्मेंटेशन के द्वारा होता है कहीं से खंडित हुआ तो वह खंडित पार्ट भी ग्रो करके पूरा माईसीलियम बना लेगा या वेजटेटिव रिप्रोडक्शन है अब ए सेक्शुल रिप्रोडक्शन जैसा कि अभी हम लोगों ने चर्चा किया वह पिलाईट पर डिवल होता है इन सब चीजा की बात हम लोग कर चुके है कोनीडिया का रंग ब्लू या गृरीम हो सकता है यह ओल såाब का होता है और वीनड के द्वारा डिस्पर्स होता है अ flows के द्वारा यह फैलता है और इसमें आगे जैसा पहले बताया था कि यह जर्मिनेट करेगा सुटेबुल सबस्टेटम पे और फिर उसके बाद इसकी नुकलियाई में पहले फ्री नुकलियर डिविजन होगा तो अनेक नुकलियाई बन जाएंगे और फिर वो सेप्टा लेड डाउन होगा तब अनेक नुकलियाई एक सेल के अंदर बनेंगे तो इस प्रकार से यह नया माइसीलियम का निर्माड करेगा एसेक्शुल प्रोड़क्शन और देखिए यहाँ पर एसेक्शुल प्रोड़क्शन और माइसीलियम का स्ट्रक्चर कुनेडिया का जर्मिनेशन प्रूटिंग बॉडी क्लिस्टो थीसियम और एसको स्पोर का निर्मान ये सारी चीजे इस तस्वीर में दिखाई गई है अब यहाँ पर आप गौर से यदि देखेंगे तो माईसीलियम से सेक्सवल रिप्रोडक्शन के लिए यहाँ लिखा हुआ है एंथ्रीडियम, एसकोगोनियम और यहाँ एंथ्रीडियल ब्रांच है यह सामाने तोर से होमोथैलिक होता है पर होमोथैलिक के लावा हेटरोथैलिक भी हो सकता है और या इसमें female sex organ escogonia male sex organ enthridia है और enthridia जो है वह coil होता है escogonium के चारो तरफ जैसा कि दूसरे चित्र में है नीचे वाले दूसरे चित्र में और उसके बाद SI और क्लिश्टो थीसियम का निर्मार दिखाए गया है उसके बाद escogospore बनेगा और escogospore आठखी संक्या में बनेगा या जर्मिनेट करके फिर मैसिलियम बना देगा तो यह चित्र का एक जेनरल वीवरन हो गया अब हम लोग इस पर आगे चलते हैं कि sexual reproduction कैसे होता है पर sexual reproduction में आने के पहले या एक महत्वपूर्ण बात सामने हम लोग के अवस्ते आ जाना चाहिए कि pencilium को यह माना जाता रहा है century भर से मतलब वर्सों वर्सों से 100 साल के समय में कि या जो है conedial form से ही या multiply की करता है और sexual phases में नहीं होता है परंतु latest में 2013 में जो findings आई है उसके बोहन नाम के वज्यानिक है बोहन इट एल इन्होंने 2013 में इनका pencilium में sexual reproduction दिखाया और अब tolero-mysage जो करके होता था इसका perfect stage और वह perfect stage या sexual stage अब वो अलग मान लिया गया और यह artificially भी specific condition में six organ develop करने के लिए बात है किया जा चुका है culture के दोरान तो उसके लिए कुछ इसमें आवस्यक condition provide करना पड़ता है और वह है कि इसे dark phase दीजिए under o2 deprivation oxygen की जहां कमी हो temperature 15 degree centigrade हो और oat meal medium हो oat का medium हो oat a grain है तो तीन सताह में इसमें six organ विक्सित होंगें और वह escogonium और anthridium के नाम से जाना जाएगा और यह दिखता है और इसके साथ क्लिस्टोथीचियम भी बनता है इस प्रकार से sexual reproduction pencillium itself में discover किया जा चुका है 2013 के बाद वैज्यानिक का नाम बोहन बोहन 8L इन्होंने ये बात असपस्ट किया था चलिए ठीक है तो इस नई जानकारी के साथ हम लोग अब इसके sexual reproduction पे विचार करते हैं कुछ species इसमें homothelic होते हैं और कुछ heterothelic भी होते हैं U gamus type का sexual reproduction होता है male और female sex organ heterothelic में अलग-अलग branch पर होते हैं अलग-अलग male और thylis पर होते हैं जब heterothelic रहेगा तो thylis अलग-अलग रहेगा और उस पर male और female sex organ विक्सित होंगे और जब homothelic होगा तो एक ही thylis में male और female दोनो sex organ विक्सित होंगे और वो भी एक ही branch से उपर नीचे इनका नाम क्या होगा? और बाद में क्या होगा? कि nucleus of escogonium undergoes repeated division to produce 32 to 64 nuclei तो escogonium unicellar होगा एक सेल का और उस एक सेल या काफी the escogonium and the apical part of it is separated by septa forming a unicellular enthridium having a single nucleus enthridium के case में ये बताया जा रहा है कि escogonium के बगल में ही ये बनेगा और या unicellular रहेगा और इसके अंदर एक nucleus पाए जाएंगे मतलब या unicellular भी है और uninucleate भी है after maturation enthridium bends and touches the escogonium wall अब enthridium जो है जैसे जैसे या grow करेगा तो या coil करता जाएगा जैसा कि पिछले कीतर में आप लोगों ने देखा है आईए एक बार फिर देख लिया जाए ये देखिए यहाँ पर यह escogonium बन रहा है ये देखे एंध्रीडियम enthridium, escogonium, enthridial branch ठीक है तो यहाँ पर देखे ये coiling और aspost आ गई है कि कैसे enthridial branch जो है enthridium या किस परकार से coil कर गया है ये चारो तरफ इसके escogonium center में है ठीक है अच्छा जिस जगा point of contact रहेगा इसके tip वाले भाग का उस जगा से wall dissolve हो जाएगा जो दोनों के बीच का wall इसको intervening wall कहते हैं intervening wall वो dissolve हो जाएगा और cytoplasm of both cells get intermixed तो cytoplasm दोनों का mix हो जाएगा और इस process को कहते हैं plasmogamy आप जानते हैं कि sexual reproduction को तीन भाग में बाटा जाता है तो कहा जाता है plasmogamy karyogamy और meiosis ठीक है तो इसमें plasmogamy का काम यहां होता है परंतु karyogamy यहां नहीं होता है अभी karyogamy आगे चलके होगा वो पास्परंड हो जाता है कुछ समय के लिए तो उससे होता क्या है कि di-cariotic दो अलग-अलग प्रकार के nuclei एक जगा है मान लिजे तो यह nuclei di-carion का निर्मान कर देते हैं और there occurs an intermediate di-carion phase तो इसका मतलब दोनों nuclei कारण विभाजन होता है और विभाजन होने से जो एसको गोनियम है वह multi-cellular structure में विभेदित हो जाता है शुरू में मैं क्या होता है था कि एसको गोनियम unicellular होता है multi-nucleate रहता है अब क्या हुआ कि वह multi-cellular structure में विभाजन के कारण शेप्टा पढ़ने कारण एसको गोनियम विभाजित हो जाता है और उसके प्रतेक cell में दो-दो nuclei pair बनाके रहते हैं तो यह di-carion phase है और यह फर्दर extend करता है कि एसको जीनस हाइफा नाम का एक सनरचना रहेगा जो सुरू में एक bud के समान outgrowth निकलेगा जहां दो nuclei है जिस cell में प्रतेक cell में तो उसमें से एसको जीनस हाइफा निकलेगा बड के रूप में और बड बार-बार septation से फिर आगे बढ़ता जाएगा विभाजन होगा cell का और इस प्रकार से वह बनाएगा एसको जीनस हाइफा तो एसको जीनस हाइफा कहां से निकला एसको गोनियम से निकला और यह भी डाइकरियोटिक है क्योंकि इसके प्रतेक सेल में दो-दो nuclei पेर में मौजूद हैं अब जो एसको जीनस हाइफा है इसका जो सिर्स वाला सेल है टर्मिनल सेल है या एसकस मदर सेल के नाम से जाना जाता है एसको जीनस हाइफा के टर्मिनल सेल को एसकस मदर सेल भी कहा जाता है क्योंकि यह आगे चलके एसकस का निर्मान करेगा इसलिए इसको एसकस मदर सेल कहते हैं तो यह जो एसकोजीनस हाइपा का टर्मिनल सेल है जिसमें दो नुकलियाई हैं यह अब कैरियोगैमी करता है कैरियोगैमी मतलब दोनों नुकलियाई फ्यूज करेंगे या sexual reproduction का दूसरा stage है क्या बदाया था plasmo gami, kerio gami, miosis तो अब इस escogenesipha के terminal cell में जो दो nuclei हैं वो वापस में fuse कर जाएंगे और fuse करके kerio gami यहां हो गया अब वह बन गएंगें क्या चीज? escus mother cell और इस escus mother cell elongate करेगा और इसका nucleus जो है जो deployed हो चुका है अब तक वह meiosis followed by mitosis के द्वारा विभाजित होगा मने एक बार meiosis सोगा free nuclear यह कार्य हो रहा है अंदर में जो nuclei है वो deployed हो गया है fusion kerio gami के बाद अब उस nuclei में बिना cell पड़े वो nuclei जो है वह free nuclear division से reduction division मियोसिस होगा और followed by mitosis मियोसिस वाद mitosis होगा जिसे 8 nuclei का निर्मान होगा और यह 8 nuclei थोड़ा थोड़ा cytoplasm लेके metamorfosis या कायांतरण के द्वारा यह escospore का निर्मान कर लेते हैं हम जानते हैं कि escospore escomycetes में produce होने वाला sexual spore है और यह spore क्या होता है तो यह endogenously produced होता है तो एक bottle like structure में अंदर में यह बनता है इसलिए escospore जो escospore जो escospore है उसी के अंदर पाया जाएगा तो जिसी structure के अंदर यह पाया जाता है उसे escospore कहते हैं और वह escospore और कुछ नहीं है वही terminal cell है escogenosipha का जो कि जब तक अंदर यह nucleus का विभाजन होता है उस दौरान वह elongate होके tubular लंबा structure बना लेता है और उसके अंदर escospore पाया जाते हैं और इसमें जो और भी esterile cells हैं वो सारे esterile हाइफा वो सारे cover करता हुआ एक गोला ball hairy ball जिस पर की कुछ structure filament के समान निकले रहेंगे पतले-पतले hair like appendage के नाम से जाना जाता है यहाँ पर इसका नाम जो hair like structure निकले रहते हैं ball पर उसको कहते हैं appendage ball क्या है तो ball क्लिष्टो थीसियम है इसमें क्लिष्टो थीसियम का मतलब जो ऐसा एपो थेसियम जो की closed हो बंद हो उसमें कुछ बाहर निकलने का रास्ता न हो तो इस प्रकार से यह क्लिष्टो थीसियम नामक fruiting body अथवा एसको कार्प का निर्मान पेंसीलियम करता है जो की appendaged होता है उस पर hair-like structure पाये जाते हैं अंदर में escus और escus पोर पाये जाएंगे बाहरी दिवाल को peridium कहा जाता है अब स्वाल है कि जब यह ball-like क्लिष्टो थीसियम structure है तो इससे अंदर में बने हुए escus पोर बाहर कैसे निकलेंगे तो देखे इसके दो लाव है पहली बात तो यह है कि यह चारो और sterile hypovagras से cover होके क्लिष्टो थीसियम ball-like structure का निर्मान हुआ तो यह adverse condition से बचाता है escus पोर को यह perinate करने में मदद करता है unfavorable period को पार करने में उसे perination कहा जाता है तो अब समस्या यह है कि यह तो एक लाव यह पहुचा दिया अब लेकिन escus पोर बाहर कैसे निकलेगा तो escus पोर के बाहर निकलने की प्रक्रिया यह है कि decaying होता है क्लिष्टो थीसियम rapture करता है decomposition के कारण temperature बढ़ेगा घटेगा moisture मिलेगा फिर dry होगा फिर moisture मिलेगा जब नेचर में पड़ा हुआ है perinate करते हुए जब समय ब्यतीत कर रहा है तो ऐसे forces के कारण उसमें क्या होगा कि वह break होगा और decompose करके और जब break होगा वह तब उसमें से escospor बाहर निकलेंगे और जब escospor बाहर आते हैं ये forceibly discharge होते हैं और बाहर आके और फिर ये जब suitable savestratum पे fall करते हैं तो favorable condition में या germ tube के द्वारा grow करेंगे फिर moisture branch करेंगे हाइफा बनाएगे फिर mycelium बनाएगे तो इस प्रकार से इसमें sexual reproduction होता है तो हमने देखा कि meiosis कब हुआ केरियो गयमी कब हुआ अपलाजमो गयमी कब हुआ और इस प्रकार से यह u gamus type का sexual reproduction दिखाता है इसको उसपोर meiotic product है meiosis के बाद और इसकस मदर सेल में कैरियो गयमी होता है और जब इसको गोनियम एंथ्रीडियम रहते हैं तो उस समय फिर उन में प्लाजमो गयमी होता है तो यह तो इसका जीवन चक्र हुआ सर्रचना हुआ classification हुआ इस प्रकार से पर आएए अब साध के हम लोग देखा जाए कि economic importance इसका क्या-क्या है क्योंकि आपके syllabus में आर्थिक महत्व पर विशेश दिया गया है life cycle and economic importance they produce organic acid anti-biotics and microtoxin भी दूसरा point है cheese हमने rock fortai का नाम बताया था blue cheese कहा जाता है तो many pencillium species are used in producing cheese तो rock fortai के द्वारा blue cheese बनता है और combratic forms convert and bright cheese and rock fortai forms rock fort cheese तो cheese या पनीर जिसे कहते हैं तो इस प्रकार से यह महत्व अपना आदा करता है अच्छा इसके अलावे या enzyme और organic acid का भी production करता है many pencillium species are used in the production of organic acid such as citric acid, gluconic acid, tartaric acid और कुछ enzyme भी इससे प्राप्त होता है जिसे जैसे amylase, protease, cellulase, lipase and pectinase जो decompose करने वाले organism है उनके अंदर इस प्रकार के enzyme पाये जाते हैं जिससे वो अपना decomposition का कारिक कर पाते हैं तो इसे enzyme pencillium से क्या मिलता है cellulase मिलता है, protease मिलता है, amylase मिलता है, lipase मिलता है, pectinase मिलता है anti-biotic की जहां तक बात है तो पहले ही बताया कि pencilline नाम का anti-biotic जिसे wonder drug के नाम से जानते है क्योंकि दूइतिय विस्यूत के बाद धेर सारे जो घायल लोग हैं उनको ठीक करने का या साधन बना था और ऐसे millions of people का इसने जान बचाने में सच्छम रहा इसलिए इसे wonder drug के नाम से भी बोलते हैं और anti-biotic के नाम पर या भी जानने कि यह होता क्या है यह होता है microbial product that kills other microbes किसी microbes के द्वारा ही produce होता है और यदि वह दूसरे microbes को kill कर दे यह छमता उसमें हो तो इसे anti-biotic कहा जाएगा यह microbial product that kills the other microbes और 1929 में Legender Fleming ने पैंसिलीन का आविसकार किया था और उन्होंने देखा कि यह gram positive bacteria को inhibit कर देता है और यह काम कहा करता है तो bacteria के cell valve formation को break कर देता है cell valve formation को check कर देता है रोक देता है और cell valve को decompose भी करता है इस प्रकार से bacteria kill कर देता है अच्छा किस्से यह प्राप्त होता है तो पहले से pencillium notatum से जब इन्होंने आविसकार किया था तो इन्होंने pencillium notatum से आविसकार किया था बाद में अच्छी वेराइटी जिससे की अच्छा ज्यादे मातरा में एंटिबाइटिक मिले वह pencillium crysogenum के नाम से जाना जाता है तो अब हम लोग pencillium crysogenum कहते हैं भारत सरकार का हिंदुस्तान एंटिबाइटिक्स लिम्टेट पिम्परी पुना और रिसी केस में दो जगा है pencillium inhibits enzyme for cell wall formation of bacteria तो बैक्टिरिया के cell wall formation को रोकता है और उसके प्रोटेक्टिव वाल को ब्रेकडाउन कर देता है production of antifungal drug and tumor suppressing compounds इसके द्वारा antifungal drug और tumor suppressing compounds का भी प्राप्त होता है और used in micro remediation using fungus to break down genobiotic compounds यह remediation कहा जाता है कि biological organism के उपयोग करके जो पर्यावरण में नुकसान दे मालिकुल सें उन मालिकुल का यदि किया जाता है pencillium की एक और बहुत बड़ी खास्यत है pencillium से brevy compactium नाम का एक compound प्राप्त होता है जो की immunosupprescent है immune system को suppress कर देता है दबा देता है और किसी भी organ transplant में यह काम आता है मालिजी organ transplant का मतलब है कि किसी एक का आख दूसरे में लगा दिया गया तो यह organ transplant हो रहा है तो इस प्रक्रिया में जब दूसरे जगा का आख आएगा तो उसे antigenic material मानेगा आपका शरीर और इम्यूनो जो आपका immune system है defense system है शरीर का जिसके अंदर वह बाहर की चीज बाहर का आख लगाए जाएगा या बाहर की कोई चीज organ transplant में लगाए जाएगा तो उस organ को वह reject कर देगा उसके against वह काम करने लगेगा defense system उस व्यक्ति का और यदि यह जो compound का नाम अभी लिया गया एक बार फिर मैं बताता हूँ आप लोग गौर करिएगा यह ब्रेवी compactium नहीं ब्रेवी compactine ब्रेवी compactine ब्रेवी compactine नाम का जो यह chemical है पेंसिलियम से प्राप्त होता है और यह immunosuppressant है क्या है immunosuppressant immune system को suppress कर देता है तो इससे organ transplant दूसरे का दूसरे में जब लगाया जाता है तो वहाँ पर उसका rejection की संभावना नगरने हो जाती है तो इस प्रकार से इसके यह आर्थिक महत है ठीक है आज आप लोग जुड़े रहें आप लोग यदि subscribe कर लेंगे तो जो भी नया आपके topics का वीडियो आएगा उसका notification आपको मिल जाएगा तो इफ आपको आज दी अच्छा लगा तो आप like भी करें और share भी करें अपने दोस्तों को भी बताएं जिन्हें नहीं पता है कि वो यहाँ से जुड़के और अपने topics को समझ सकते हैं आप लोग को कहीं कोई confusion हो रहा है तो उसको आप लोग comment box में लिखें और उसका भी जब आप वहाँ पर उपलब्द करा दिया जाएगा और जब direct interaction होगा class में तो वहाँ पर भी उसको दूर किया जाएगा तो आप comment box में डालके वहाँ पर भी quick response पा सकते हैं तो आप लोग जुड़े हैं आप लोग ने सुना इसके लिए आप सभी को धन्यवाद थैंक्यू बेरी मुझ